दोस्तों, आज की video में हम बात करने वाले हैं baidyanath ashwagandharishta के बारे में, यानी डिटेल्स में इसका रिव्यू करेंगे, इसके आपको क्या-क्या फायदे मिलेंगे, क्या इसके कोई साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं या नहीं, इसका प्राइस क्या है, इसे कौन-कौन ले सकता है और कौन नहीं, इसके अंदर ऐसी कौन सी जड़ी बूटियां डाली गई हैं जिस कारण ये प्रोडक्ट इतना ज्यादा खास है, और लास्ट में इसे लेने से पहले आपको क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए, सारी जानकारी आज आपको इस video में मिलने वाली है। तो इस video को आप पूरा देखना, तभी आपको हर एक बात की जानकारी प्राप्त होगी। लेकिन उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि मेरे आने वाली video आपके पास सबसे पहले पहुंचे। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, मेरे पास baidyanath कंपनी का ये ashwagandharishta है। आप चाहें तो किसी और कंपनी का भी ले सकते हैं जो आपको सही लगे। अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका प्राइस जो है वो दो सौ पंद्रह रुपये है, जो आपको चार सौ एम एल के पैकिंग में मिलता है। और इसे आप किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर, मेडिकल स्टोर से बड़ी आसानी से खरीद सकते हैं। लेकिन अगर आपको ये वहां अवेलेबल नहीं होता है तो मैंने video के डिस्क्रिप्शन पर ऑनलाइन खरीदने की लिंक दी हुई है, जिसे आप घर बैठे-बैठे भी ऑर्डर कर सकते हैं। चलिए तो फिर बिना किसी देरी के बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। दोस्तों, ashwagandharishta आपके मेमोरी पावर को इम्प्रूव करता है, यानी मेमोरी पावर को बढ़ाने का काम करता है। अगर आपको चिंता रहती है, चिड़चिड़ापन सा रहता है, थोड़ी कुछ बात पे जल्दी गुस्सा आ जाता है, घबराहट सी होती है, तनाव, depression, बेचैनी सी रहती है, मिर्गी का रोग, किसी काम में मन ना लगना, और इसके साथ ही साथ अगर आपको अनिद्रा यानी नींद ना आने की समस्या रहती है, अच्छी नींद नहीं आती, इसके अलावा मस्तिष्क की जो निर्बलता होती है यानी आपका ब्रेन ठीक तरह से काम नहीं करता, आपकी याददाश्त काफी कमजोर रहती है, तो इन सब में जितने भी मानसिक रोग होते हैं इन सब में आपको ashwagandharishta का काफी बढ़िया फायदा देखने को मिलता है और आप काफी स्वस्थ रहते हैं। दोस्तों, ये हमारे शरीर को बल और शक्ति देने का काम करता है, यानी हमारे शरीर में चुस्ती फुर्ती और ताकत लाता है। अगर आप बार-बार थक जाते हैं, आपको एक थकान सी महसूस होती है, कमजोरी सी रहती है, तो आपको ashwagandharishta का सेवन करना चाहिए। सब तरह की कमजोरी जो है ashwagandharishta से दूर होती है। अगर आपको पेट संबंधी समस्याएं, पेट का अच्छे से साफ ना होना, पेट में गैस की समस्या लगातार बने रहना, जिस कारण पेट में एक हल्का सा दर्द भी बने रहता है, और इसके साथ ही साथ भूख भी खुल के ना लगना यानी भूख ना लगने की समस्या, तो इन सब में ashwagandharishta का सेवन जो है वो किया जा सकता है। आपको इसके बढ़िया फायदे देखने को मिलेंगे।
आपके पेट की समस्याएं भी खत्म होंगी और आपको भूख भी अच्छी लगेगी और आप काफी स्वस्थ रहेंगे। इसके अलावा हृदय की सामान्य कमजोरी, धड़कन का ज्यादा होना, धड़कन का कम रहना, कुछ ऐसी बात पर दिल में घबराहट सा हो जाना, मुंह का सूख जाना, तो इन सब में भी आपको ashwagandharishta का काफी बढ़िया फायदा देखने को मिलता है। आप इसका सेवन करके इसका फायदा उठा सकते हैं। अगर आपके हाथ पैर सुन्न हो जाते हैं, हाथ पैरों में एक झुनझुनाहट सा लगता है, या फिर आपको अगर जोड़ों में दर्द की समस्या होती है यानी जॉइंट्स में पेन होता है, या फिर आप Arthritis के पेशेंट हो, तो इसमें भी ashwagandharishta का जो फायदा है वो काफी बढ़िया देखने को मिलता है। और इसके साथ ही ये हमारे शरीर की इम्यूनिटी यानी रोग प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाती है, जिससे हमारे शरीर को कई रोगों से बचाव होता है और हम काफी स्वस्थ रहते हैं। यानी कुल मिलाकर आप ashwagandharishta को एक बढ़िया हेल्थ टॉनिक भी कह सकते हैं। इसका सेवन शारीरिक और मानसिक कमजोरी को दूर करने के लिए किया जा सकता है। दोस्तों, ashwagandharishta के आपको इसलिए इतने सारे फायदे मिल रहे हैं क्योंकि इसके अंदर अश्वगंधा तो है ही, इसके अलावा सफेद मूसली, मंजिष्ठा, दारू हरिद्रा, वेदारी, अर्जुन की छाल, सफेद चंदन, पीपल आदि ऐसे और भी कई बेहतरीन जड़ी बूटियां मिलाई गई हैं जो आपके शरीर के लिए काफी बेनिफिशियल होते हैं और आपका शरीर जो है वो स्वस्थ रहता है। दोस्तों, अगर बात करें इसको इस्तेमाल कैसे करना है, तो इसे आप 15 से 30 एम एल बराबर मात्रा में पानी मिलाकर खाना खाने के बाद दिन में दो बार तक लेना है। यानी अगर आप इसको 15 एम एल ले रहे हैं तो इसमें आपको 15 एम एल ही पानी मिलाकर लेना है और आप इसे खाना खाने के 20 या 30 मिनट बाद ले सकते हैं। दोस्तों, इसको मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, बच्चे भी ले सकते हैं, लेकिन फिर भी बच्चों को देने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर कंसल्ट कर लें, उसके बाद ही बच्चों को दें, क्योंकि डिपेंड करता है कि बच्चे की एज कितनी है। और जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं उनको भी इसका सेवन नहीं करना है, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान अननेसेसरी कोई भी मेडिसिन नहीं ली जाती। और इसके साथ ही अगर आप डायबिटिक के पेशेंट हैं तो भी इसे लेने से पहले एक बार डॉक्टर की सलाह जरूर लें। दोस्तों, अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की, तो इसका कोई भी साइड इफेक्ट देखने को नहीं मिलता, क्योंकि ये एक नेचुरल इंग्रेडिएंट से बनाया गया प्रोडक्ट है। लेकिन फिर भी इसको लेने के बाद आपको कोई हेल्थ इशू लगता है तो आप इसे लेना बंद भी कर सकते हैं, या फिर अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। दोस्तों, जाते जाते इतना जरूर कहना चाहूंगा आपसे कि अपने खाने पीने पर विशेष ध्यान दीजिए, हेल्थी डाइट लीजिए, टाइम पे खाइए और टाइम पे सोइए, सुबह एक्सरसाइज करिए, जिससे आप इस ashwagandharishta का और भी भरपूर फायदा उठा पाएं। अगर video पसंद आई हो तो लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें ताकि मेरे आने वाली video आपके पास सबसे पहले पहुंचे। अपना कीमती समय इस video को देने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।